ओम शान्ति देहकी स्मृति से परे जाकर अपने निजी स्वरूप को देखे मैं मस्तक मनी हूँ निराकार आत्मा हूँ मैं उंचते उंच बाप का बच्चा हूँ मैं बाप समान बनने का लक्षधारी हूँ मैं रहम दिल आत्मा हूँ मैं स्वक के प्रती रहम दिल हूँ ब्राह्मन परिवार की आत्माओ के प्रती रहम दिल हूँ विश्व की आत्माओ के प्रती रहम दिल हूँ मैं सबसे पहले स्वक के प्रती रहम दिल हूँ स्वक के प्रती रहम दिल बनकर अलबेला पन इर्शा और घुना भाव का त्याग ना किसी के प्रती गुणा भाव ना किसी के उपर प्रभावित होना तन, मन, बुद्धी सहित सिर्फ एक उंचे ते उंचे बाप पर प्रभावित निरंतर, मन, मना, भाव, स्थिति परमात्म स्नेह में डूबे हुए मुझ आत्मा को बाबा के स्नेह, सहयोग और साथ के सिवाए और कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा प्यारे बाबा, बस तुम ही से उंठों तुम ही से सोऊं तुम ही से खाऊं तुम ही से से शेवा करूं तुम ही सांग कर्मयोगी बनू कर्मयोगी थाऊंड़ कर दो अजया है कर्मयोगी आत्र अजया तुम ही से खाऊंड़ मैं रह्म के सागर बापसमा रह्म दिल हूँ मैं स्व के प्रती रह्म दिल हूँ ब्राम्भन परिवार की आत्माओं के प्रती रह्म दिल हूँ किसी आत्मा का व्यवहार कैसा भी हो लेकिन उस आत्मा के प्रती भी सदा रह्म भाव कल्यान की भावना उस आत्मा के प्रती कभी भी घुणा, इर्शा वा क्रोद की भावना नहीं सदा, रह्म भाव और कल्यान की भावना स्दाना मकस्त 강्या वावना मकस्तdon वावना मैं विश्व की सभी आत्माओं के प्रती भी रह्म दिल हूँ मैं देख रहा हूँ विश्व की सर्वात्माओं को विश्व की आत्माओं को इस समय किसी न किसी कारण से मरसी की, रह्म की, दया की आवश्चता है विश्व की आत्माओं बिन बिन समस्याओं के कारण अपने मन और बुद्धी का संतुलन ना होने के कारण दुखी और परिशान होकर मरसी फूल परमात्मा को पुकार रही है विश्व की अंजान आत्माओं अपने सत्यपिता परमात्मा शुर बाबा को न जानने के कारण अपने धर्म पिताओं को गुरूरों को वा इस्टदेव को मरसी फूल समझ कर पुकार रही है वे अंजान है कि इस समय सिवाए एक बाप परमात्मा के और किसी भी आत्मा द्वारा मरसी मिल नहीं सकती दाता सिर्फ एक परमात्मा है अब बाबा मुझे कह रहे है बच्चे इन सर्वा आत्माओं की इच्छा पुर्ण करने के लिए उन्हें भावना का फल देने के लिए तुम निमित्त हो बाबा कह रहे है आप सभी ब्रह्मन बच्चे बाप के सहयोगी साथी बुजाए हो तुम मास्टर मरसी फुल हो अपने विश्व परिवार की अंजान परिशान आत्माओं के उपर रहम दिल बनो अनुभाव करेंगे अपने रहम दिल मास्टर मरसी फुल स्वरूप मेस्थिद मै आत्मा विश्व की सर्व प्यासी आत्माओं को अपने पावर्फुल मनसा संकल्पो द्वारा सुक शांती की अंचली देकर तुरुप्त कर रहा हूँ विश्व की सर्व प्यासी आत्माओं को सुक शांती आनन्द और प्रेम के खजाने से भरपूर कर रहा हूँ अपने भटके हुए भाई बैनों को सही रास्ता बता रहा हूँ ओ शांती ओ शान्ती जान्ती